नमस्ते दोस्तों, साल का पहला दिन 2022। एक सेंस में शुक्र है कि 2021 ख़त्म हुआ, क्योंकि बहुत ही इंटेंस भारी साल रहा अमूमन हम सब के ऊपर अलग-अलग दृष्टि से। इस 2022 में हमें स्वयं को हील करना है, नर्चर करना है, एक नई प्रेरणा के साथ एक नई शुरुआत करनी है। तो मुझे लगा कुछ सूत्र शेयर करना चाहता हूँ आप सबके साथ, जिन सूत्रों को अगर इस साल और आने वाले जीवन में हम अपने भीतर इंटीग्रेट करें तो शायद ये जीवन बहुत ही सुंदर, खूबसूरत, आनंदित हो सकता है। मैं मिलता हूँ अक्सर दोस्तों से, देखता हूँ कि हम सब किसी एक बहुत ही गहरे खालीपन और अकेलेपन का शिकार हैं। इस खालीपन, अकेलेपन को भरने के लिए हम नाम की तरफ दौड़ते हैं, हम शान और शौकत की तरफ दौड़ते हैं, हम पैसे की दौड़ में दौड़ते हैं, सारी बाहर की दौड़ की तरफ दौड़ते हैं और उस दौड़ के बाद भी ये खालीपन भरता हुआ सा नहीं दिखता। पहला सूत्र इस खालीपन को भरने का, इंसान का ये खालीपन तब तक नहीं भर सकता जब तक उसके भीतर प्रेम के बीज अंकुरित ना हो। प्रेम जो हमें एक दूसरे से जोड़ता है, प्रेम जो हमें परिपूर्ण करता है, प्रेम जो हमें इस, इस विराट से आ, मिलाता है, मेल कराता है, एक करता है इस विराट के साथ। सो पहला सूत्र, प्रेम जीवन का आधार हो। दूसरा सूत्र, एक बहुत बड़ी इंटेलिजेंस, एक बहुत बड़ा आशीर्वाद, एक बहुत बड़ी आ, ताकत जो इस सृष्टि को चला रही है, जो सूरज चांद को एक नियम के अनुसार चला रही है, जो हमारी सांसों को एक नियम के अनुसार चला रही है। I call it an intelligence. इसी को हम परमात्मा, god, प्रकृति का कुछ भी नाम दिया जा सकता है। बट दिस इंटेलिजेंस, इस इंटेलिजेंस के प्रति हमें ट्रस्ट नहीं है, हमें श्रद्धा नहीं है, हमें एक्सेप्टेंस नहीं है इस इंटेलिजेंस के प्रति। हम चीज़ों को अपने हिसाब से करना चाहते हैं, हम इस प्रकृति के साथ कुछ ज़्यादा ही छेड़छाड़ कर रहे हैं, क्योंकि एक एक्सेप्टेंस नहीं है, दूसरा ट्रस्ट, विश्वास नहीं है इस इंटेलिजेंस के प्रति। ये वो इंटेलिजेंस है जिस पूरे ब्रह्मांड को चला रही है, उस इंटेलिजेंस पे हमें श्रद्धा नहीं है, जिसका नतीजा हमारी आंतरिक हमारी हमारी आंतरिक, हमारा आंतरिक संघर्ष। सो दूसरा सूत्र, भक्ति। भक्ति मतलब एक समर्पण, भक्ति मतलब एक ट्रस्ट, भक्ति मतलब एक एक एक्सेप्टेंस इस इंटेलिजेंस के प्रति, इस परमात्मा, इस सृष्टि के प्रति। दूसरा सूत्र, ये भक्ति हमें अपने जीवन में इंटीग्रेट करनी है। तीसरा, पता नहीं इंसान कितने बोझ अपने ऊपर लेके चल रहा है। जैसे सारी प्रकृति, सारी चीज़ों को करने का बोझ इसके ऊपर है। और इस बोझ के रहते कहीं हम हंसना भूल गए, कहीं हम आनंदित होना भूल गए, कहीं चीज़ों को हमने बहुत ही सीरियस बना दिया अपने व्यक्तिगत जीवन में, अपने रिश्तों में, अपने काम में, अपने कर्म क्षेत्र में। We become little too serious about life. और एक एलिमेंट है जो कि तीसरा सूत्र है जिसको मैं बोलता हूँ उत्साह। जीवन को जीने का उत्साह, रोज उठ के सुबह को देखने का उत्साह, चांद को देखने का उत्साह, रात में पक्षियों की आवाज़ सुनने का उत्साह, एक दूसरे से मिलने का उत्साह, कुछ करने का उत्साह, कुछ क्रिएटिविटी का उत्साह, ये सारे उत्साह हमारे जीवन से तिरोहित से हो गए हैं। और इन, इस उत्साह के बिना जीवन बड़ा एक सूखा सा, ड्राई सा, बोझ सा, ज़बरदस्ती जैसा हो जाता है। सो तीसरा सूत्र, आप में, हमें हमें सबको अपने जीवन में उत्साह का तीसरा सूत्र इंटीग्रेट करना है। चौथा सूत्र एक प्रक्रिया है जिसको हम हिंदी में बोलते हैं मनन, अंग्रेजी में बोलें तो सेल्फ रिफ्लेक्शन। रोज दिन, दोपहर, शाम, रात, किसी समय we all need time for our self where we are able to sit, जब हम अपने स्वयं के साथ बैठ सकें, अपने स्वयं के साथ बैठ के अपने जीवन को देख सकें, अपने सही गलत को देख सकें, अपने विवेक को जगा सकें। शायद इसी प्रोसेस को ध्यान भी कहा जाता है, शायद इसी प्रोसेस को Silence भी कहा जाता है, शायद इसी प्रोसेस को सेल्फ रिफ्लेक्शन भी कहा जाता है। सो चौथा सूत्र, स्वयं के साथ शांति से बैठने का। तो इस साल 2022 में मैं ये प्रार्थना करता हूँ कि हम सब ये चार सूत्र अपने जीवन में इंटीग्रेट करना शुरू करें। पहला सूत्र फिर से प्रेम, दूसरा सूत्र भक्ति, तीसरा सूत्र उत्साह और चौथा सूत्र शांति। With this my love and blessings, लोका समस्त सुखिनां भवन्तु। May all beings in all planes of existence attain to their ultimate sukha. Om Tat Sat.